Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI education. बहुत सारे आईटीआई कैंडिडेट्स का कमेंट आ रहा था कि सर CITS admission के लिए क्या फॉर्म आ गया है, क्या आया है तो कब से स्टार्ट होगा, प्लीज़ इसके बारे में अपडेट दीजिए। तो इस वीडियो में बने हुए रहिएगा गाइस, मैं आप सभी को सारा डिटेल बताऊंगा क्या फॉर्म में आया है कि नहीं आया है, आवेदन कब से स्टार्ट होगा। तो सभी से रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को अंत तक देखिएगा, Telegram- ग्रुप से जुड़ जाइएगा, चैनल पर पहली बार आए होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। और जितने भी पीडीएफ्स वगैरह आता है या लिंक्स आता है, मैं I T education dot com website पे रेगुलरली अपडेट करता हूँ, तो वहाँ पे आप सभी डेली आप लोग ज़रूर चेक कीजिएगा। तो देखिए अभी जो ये नोटिस इस टाइप का एक नोटिस जो सर्कुलेट किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा वायरल जा रहा है, वो अभी ओनली NSTI Ludhiana के वेबसाइट पे अपलोड है। और ये जो नोटिस देख रही है, लास्ट टाइम जो फॉर्म फिलअप किया गया था 2023 में, सेम उसी का एक तरीके से बोल सकते हैं कॉपी पेस्ट है, बस वहाँ पे डेट चेंजेस है। तो मैं वो भी नोटिस दिखाऊंगा। अभी जो लास्ट टाइम जो 2023 में हुआ था एडमिशन, उसका जो नोटिस आया था मैं वो दिखा देता हूँ, then नया वाला बताऊंगा और फिर बताऊंगा कंक्लूजन का क्या सही में आया है कि नहीं आया है, तो आवेदन स्टार्ट होगा तो कब से होगा। तो वीडियो में आप लोग कंप्लीट बने हुए रहिएगा। तो ये जो नोटिस देख रहे हैं, ये लास्ट टाइम जो एडमिशन हुआ था CITS के लिए 2023 में, ये आया था शॉर्ट नोटिस। यहाँ पे देख सकते हैं एडमिटस, एडमिशन नोटिस 23-24। तो यहाँ पे यही बताया गया था कि ये फॉर्म जो है 1/6/2023 से भरा जाएगा, लास्ट डेट रहेगा 17/6 और इसका ऑनलाइन CBT परीक्षा होगा 8/7/2023 को। तो ये तो लास्ट टाइम में ऑफिशियल नोटिस आ गया था और ये सही में था, लेकिन अभी इसी तरीका के एक नोटिस आया था NSTI Ludhiana का वेबसाइट में, वो आप लोग को दिखाता हूँ। तो गाइज ये देखिए, ये NSTI Ludhiana के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड है, आप लोग भी जाके चेक कर सकते हैं। तो देखिए सेम चीज़ वही लिखा गया है, बात बाकी बस यहाँ पे ये चेंजेस है। यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट टाइम मैंने जो दिखाया था वहाँ पे 23-24 लिखा था, लेकिन यहाँ पे 24-25 लिखा गया है। बाद बाकी सभी चीज़ सेम है, बाद बाकी बस यहाँ पे डेट चेंज है। तो यहाँ पे देखिए बोला गया है कि एग्जाम 8/7 को होगा, 8/7/2024 को होगा, यानी 8 जुलाई को, और ये फॉर्म जो स्टार्ट होगा 1 जून 2024 से और लास्ट डेट रहेगा 17 जून 2024। ये वाला नोटिस में लिखा हुआ है, ये नोटिस जो देख रहे हैं ये वाला। तो मैं जो अभी नोटिस दिखाया था NSTI Ludhiana वाला, वो ऑफिशियल नोटिस इस वाले वेबसाइट पे अपलोड नहीं है। जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जो निम्मी ऑनलाइन जहाँ पे फॉर्म फिलअप होता है CITS का, सबसे पहले यहीं पे अपडेट होता है, लेकिन वो तो नोटिस इस वाले वेबसाइट पे है नहीं। दूसरी बात उसमें बताया गया था कि 1 तारीख से फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन 1 तारीख से यहाँ पे लिंक कोई भी एक्टिवेट नहीं हुआ है। तो देखिए यहाँ पे दो सिनेरियो बन रहा है। पहला चीज़ कि अगर वो नोटिस सही होगा तो यहाँ पे फॉर्म लिंक एक्टिवेट हो जाना चाहिए, लेकिन देखिए ये मैं ये हो सकता है कि यहाँ पे एक और दो को ऑफिस बंद रहने की वजह से यहाँ पे लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है। अगर लिंक एक्टिवेट होना होगा तो सोमवार को लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, मंडे को ऑफिस जैसे ही खुलेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात ये है कि अगर लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ तो आफ्टर इलेक्शन ही आप लोग का फॉर्म भरा जाएगा। आफ्टर इलेक्शन आप लोग को चार तारीख को रिजल्ट आएगा, उसके आप लोग चार पाँच दिन जोड़ लीजिए, उसके बाद आप लोग का वहाँ पे जून के महीने में ही फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन आफ्टर इलेक्शन। अगर वो नोटिस सही हुआ तो आप लोग का सोमवार मंगल तक लिंक एक्टिवेट हो जाना चाहिए, अगर नहीं होता है तो फिर आफ्टर इलेक्शन ही होगा गाइज, क्योंकि ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी पे सारा फॉर्म भरा जाता है। CITS का निम्मी ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल है, यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट है। बाद बाकी जो NHTI Ludhiana की वेबसाइट पे जो अपलोड किया गया है शॉर्ट नोटिस, वो कोई अन्य NHTI की वेबसाइट पे अपलोड नहीं है, जैसे कि चेन्नई हो गया, हावड़ा हो गया या हैदराबाद हो गया, मैंने चेक किया हूँ कहीं पे वो अपलोड नहीं, बस NHTI Ludhiana की ही वेबसाइट पे है। तो अगर वो अगर सही होता तो लिंक एक्टिवेट हो जाना चाहिए था। अगर मान लेते कि नहीं भी हुआ है ऑफिस बंद रहने की वजह से, तो सोमवार मंगल को हुआ हो, होगा तो सही बात है, अगर नहीं हुआ तो आफ्टर इलेक्शन आप लोग का यहाँ पे लिंक एक्टिवेट होगा। तो आप लोग परेशान मत होइए, जो भी अपडेट आएगा तो मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा। बाद बाकी ये आप लोग के लिए ही एक सिनोरियो है कि वो जो नोटिस आया था वो कन्फर्म नहीं आ, है कि मतलब रियल सही में है। अगर देखिए वही मैं बता रहा हूँ, अगर वो सही होगा तो आप लोग का सोमवार या मंगल को लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, अगर नहीं हुआ तो फिर आफ्टर इलेक्शन होगा। यही बस दो बात है। बात बाकी जब भी अपडेट आएगा तो मैं Telegram ग्रुप पे अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग Telegram ग्रुप पे जुड़े हुए रहिएगा और I T education dot com website पे तो जरूर विजिट कीजिएगा, काहे कि वहीं पे मैं लिंक प्रोवाइड करूँगा।